साथियों गीता में भगवान क्रश्ण ने कहा है यग्य अर्थात कर्मनह अन्यत्र लोकह अयम कर्मबंदनह अर्थात यग्य यानि सेवा के अलावा स्वार्थ के लिए कियेगे काम कर्तव्यन नहीं होते वो उल्टा हमें ही बांदने वाला काम होता है कर्म वही है जो एक बड़े विजन के साथ किया जाएं एक बड़े लक्ष के लिए किया जाएं इसी कर्म का कर्मयोगी हम सब को बनना है मुझे भी बनना है आपको भी बनना है हम सब को बनना है साथियों आप सभी जिस बड़े और लब्मे सफ़र पर निकल रहे उसमें रूल्स का बहुत योगदान है लेकिन इसके साथ ही आपको रोल पर भी बहुत ज़्यादा फोकस करना है रूल एंड रोल लगातार संगर चलेगा लगातार तनाव आएगा रूल्स का अपना महत्व है रोल की अपनी महत्वपुन जिम्मेवारी है इन दोनों का बैलेंस यही तो आपके लिए टाइट रोप पर चलने वाला खेल है बीटे कुछ समय से सरकार ने भी रोल बेज एप्रोच पर काफी जोड दिया है इसके नतीजे भी दिखाई दे रहे हैं पहला सिविल सर्वेसिज में कैपेसिटी और कंपेडेंसी उसके क्रियेशन के लिए नया आर्किटेक्टर खड़ा हुआ है दूसरा सिखने के तोर तरीके देमोक्राइज हुए है और तीसरा हर आफिसर के लिए उसकी ख्यमता और अपेक्षा के हिसाब से उसका दाईत्व भी तै हो रहा है इस अप्रोच के साथ काम करने के पीछे सोच यह है कि जब आप हर रोल में अपनी भूमी का अच्छे से निभाएंगे तो आप अपनी ओवराल लाइप में भी सकारात्मक रहेंगे यही सकारात्मकता आपकी सफलता के रास्ते खोलेगी आपको एक कर्मयोगी के रूप में जीवन के संतोष का बहुत बड़ा कारण बनेगी